अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों को बनाना सिखाऊंगी एक सीक्रेट केक की रेसिपी जिसे हम टी केक भी कहते हैं। ये केक खाने में मज़ेदार और बनाने में निहायत ही आसान है। बिल्कुल ही बेकरी स्टाइल जैसा सेम टेस्ट और सेम कलर के साथ हम इसे बनाएंगे, वो भी बिना ओवन के। अगर आपके पास ओवन नहीं है तो फिर भी आप ये केक बआसानी घर पर तैयार कर सकते हो। तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिले। tea cake बनाने के लिए सबसे पहले हमें वन कप मैदा चाहिए होगा। वन फोर्थ कप हम इसमें कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून हम इसमें बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। वन टीस्पून बेकिंग सोडा, थोड़ा सा वनीला एसेंस और दो अदद अंडे ऐड करेंगे और बाकी की सारी चीज़ें हम साथ साथ ऐड करते जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले दो अदद अंडे हम एक गहरे बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे ताकि हमारे अंडे अच्छे से बीट हो सकें। और अंडे हम रूम टेम्परेचर पर लेंगे। अगर आप लोगों के पास अंडे ठंडे हों तो आप कुछ घंटे के लिए आप उन्हें बाहर भी रख सकते हो। जब रूम टेम्परेचर पर आ जाए तो आप उन्हें यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पर अगर आप लोगों के पास हैंड Beater हो तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं इलेक्ट्रिक Beater यूज़ करूँगी क्योंकि इससे थोड़ा सा काम आसान हो जाता है। और अंडे को हम फ्लफ़ी होने तक बीट करेंगे। अब हम यहाँ पर one cup sugar powder add करेंगे। नॉर्मली जो चाय का कप हम यूज़ करते हैं उसी से हमने शुगर पाउडर ऐड किए। अब यहाँ पर जो हम मैदा ऐड करेंगे वो मेजरमेंट वाला जो बड़ा कप होता है वो वाला हम इसमें मैदा का ऐड करेंगे। थोड़ा सा हम इसमें वनीला एसेंस ऐड करेंगे, इससे बहुत ही मज़े की खुशबू आती है। और थोड़ा सा साथ ही फूड कलर ऐड करेंगे, इससे बेकरी स्टाइल जैसा इसका कलर आएगा। और अगेन हम इसको अच्छे से बीट करेंगे। Beater को हम एक ही डायरेक्शन में चलाएंगे। इस तरह हमारे अंडे और शुगर पाउडर जो है वो बहुत ही अच्छे से बीट हो जाते हैं। अब यहाँ पर हमारे शुगर पाउडर और अंडे अच्छे से बीट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कैसे फोमी टाइप इसका बैटर जो है वो रेडी हो चुका है। तो अभी यहाँ पर हम इसमें one fourth cup cooking oil add करेंगे। अब यहाँ पर इलेक्ट्रिक Beater का काम बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है। बाकी की चीज़ें हम हैंड Beater से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो स्पैचुला से भी मिक्स कर सकते हो। वन कप मेजरमेंट वाला जो होता है हम इसका मैदे का ऐड करेंगे इसमें और हल्के हाथों से हम इसे फोल्ड करते जाएंगे। बेकरी वाले अमूमन हाथ से मिक्स करते हैं, बहुत ही अच्छे से मिक्सिंग हो जाती है। यहाँ पर हमने थोड़ा सा इसमें गरम मिल्क ऐड किया है। इस तरह हमारा केक का टेस्ट जो है वो बहुत ही मज़े का बनता है। वन टेबल स्पून हम इसमें बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। वन टीस्पून हम इसमें बेकिंग सोडा का ऐड करेंगे और हल्के हाथों से हम इसको मिक्स करते जाएंगे। अभी लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा लेमन जूस ऐड करेंगे। लेमन जूस से एक तो हमारा केक फ्लफ़ी बहुत ही बनता है और दूसरा हमारे केक का जो टेस्ट है वो बिल्कुल ही बैलेंस हो जाता है, बहुत ही मज़े का, बिल्कुल ही बेकरी स्टाइल में बनता है। अब यहाँ पर हम एक केक मोल्ड ले लेंगे, आप कोई सा भी ले सकते हो। उसको हमने अच्छे से ग्रीस कर लिया था और बैटर को हम इसके अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे।
अब हम इसके ऊपर से थोड़े से कटे हुए बादाम डाल देंगे, जिस पर हमने मैदा लगा दिया था ताकि ये नीचे ना बैठ जाएं। तो अभी हम इसे बेक करेंगे। एक पतीली के अंदर हमने स्टैंड रख के 10 मिनट के लिए हमने इसे फ्रीट होने के लिए छोड़ दिया था। अब हम इसमें केक रख देंगे और 40 से 45 मिनट के लिए हम इसको बेक करेंगे। अगर आप इसको ओवन में बेक करना चाहते हो तो 180 टेम्परेचर पर 25 मिनट के लिए आप इसको बेक कर सकते हो। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर तकरीबन 45 मिनट के बाद जो है हमारा केक अच्छे से बेक हो चुका है। 30 मिनट के बाद मैंने इसको चेक किया था, उस टाइम हमारा केक जो है वो थोड़ा सा कच्चा था, तो मज़ीद मैंने इसको 10 मिनट का टाइम लगा दिया था। तो माशाल्लाह अब जो है बिल्कुल ही अच्छे से परफेक्ट बेक हो चुका है। तो अभी ठंडा कर लेने के बाद हम इसको डिमोल्ड करेंगे। माशाल्लाह हमारे केक का कलर चेक करें कैसे बिल्कुल ही परफेक्ट बेक हुआ है। मैंने ओवन में भी काफ़ी सारी बेकिंग की है, लेकिन यकीन माने जितना परफेक्ट केक मेरा पतीली में बनता है, मैंने ओवन में भी इतना अच्छा परफेक्ट केक कभी भी नहीं बनाया। माशाल्लाह से इतना सॉफ्ट, इतना स्पंजी, इतना फ्लेवरफुल कमाल का केक बनता है। जब आप इसको एक बार बनाएंगे तो इंशाल्लाह आप कभी भी बेकरी से परचेज़ नहीं करेंगे। बहुत ही मज़े का कमाल का केक बनता है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope कि ये मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को बहुत ही अच्छी लगी होगी। रेसिपी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। और मेरी बाकी की केक की रेसिपीज़ देखना मत भूलिएगा। बहुत ही आसान तरीके से मैं आप लोगों को केक की रेसिपीज़ बनाना सिखाती हूँ और जाकर मेरे बेकरी स्टाइल जितने भी केक की रेसिपीज़ हैं ज़रूर वॉच कीजिएगा। केक की रेसिपीज़ के अलावा आप मेरे चैनल पर और भी यमी किस्म की रेसिपीज़ वॉच कर सकते हो, जिसमें सीक्रेट चाय की रेसिपी, डालडा घी से मक्खन कैसे बनता है और इसको स्टोर कैसे किया जाता है और आलू अंडे की ग्रेवी वाला यमी किस्म की रेसिपीज़ देखना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।